अपने धर्शुकों को बता दे कि आज कॉंग्रेस की केंदे चुनाओं समिती की बैठक होनी है और बैठक में अमेठी और राइवरिली लोगसबा सीटों पर उमिरवारों के नाम पर फैसला हो सकता है ऐसे में अमेठी से राहु गांधी और राइवरिली से प्यंका गांधी के चुनाओं रणे की आतकले लगाई जा रही है हाला कि अमेठी और राइवरिली के लिए नामांकन 26 अप्रेस से शुरू हो चुका है कॉंग्रेस CEC के बाचक में आज पंजाब की लोगसबा सीटों पर भी उमिद्वारों के नाम तैह हो सकते है उधर केंवे मंत्री स्मिती रानी लगातार अपने लोगसबा अमेठी छेत्र में चुनाओ प्रचार कर रही है कॉंग्रेस सुक्रों की वाणे तो वायनाट लोगसबा सीट पर चुनाओ खत्म होने के बाच रहुल गांधी अमेठी की तरफ रोक कर सकते है क्या राहूल गांधी फिर अमेठी से लड़ेंगे चुनाव? क्या अमेठी का दंगल फिर स्मृती इनानी वर्सिस राहूल गांधी होगा? 24 का रण अमेठी का मूट समझे क्या किसरी बार अमेठी लोकसभा सीट पर स्मृती इरानी और राहूल गांधी आमने सामने होंगे? क्या राहूल गांधी अपने परंपरकत सीट अमेठी से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे? ये सवाल हर किसी के जहन में है 2019 में राहूल गांधी को चुनावी पटकडी नेने के बाद एक बार फिर 2024 के लोकसभा चुनाव में केंडरी मंत्री स्मृती इडानी गाउं गाउं में जाकर सभाए कर रही है और राहूल गांधी पर करारा वार कर रही है आज अगर हम गांधी परिवार से कहें मुसाफिर काना कहा है और मटियारी जी का गाउं कहा है बता पाएंगे अगर आज हम कांग्रेश के दिन्दी के नेताओं से कहें ये बताओ भिटवा कहा है भादर कहा है बता पाएंगे इस्मृती रानी पूरी तरह से कॉंफिडेंट है कि इस बार अगर राहुल गांदी अमेठी आते हैं तो उनकी हार 2019 की हार से बड़ी होने वाली है पूरी अमेथी लोगसभाद चेत्र में एक लाग चौधा हजार गरीबूं के घर बने हैं पात साल में जिसमें से दो साल करोना का था मतलब काम करने के लिए मेरे पास तीन साल था कांग्रेस पार्टी पंदरा साल लापता सांसद के माध्यम से दस हजार घर भी बनाए थी क्या हंग तीन साल में एक लाग चौधा हजार घर बनाए हैं इस बार भी स्मृती राणी गाउं गाउं जाकर छोटी छोटी सभाई कर रही है और इन सभाव में गाउं की महिलाई जादतर स्मृती राणी को सुनने के लिए आ रही है स्मृती राणी लगातार अपने लोगसभाद छेतर में गूम रही है और रोजाना एक दरजन से जाता छोटी छोटी जनसभाई कर रही है मैं आपको तस्वीर दिखाने जा रहा हूँ स्मृती राणी इस वक्त स्टेज पर है और वो लगातार सहगड के महिलाओं से पुर्सों से लगातार को संपर्क कर रही है सीधे कनेक्शन स्कापिट कर रही है और जब स्मृती राणी दोजार चौदा कर रही थी तब वो अमेठी छोड़के नहीं गे थी इसी तरीकी से छोटे छोटी घाओं उस तरपर सभाएं की थी जिसके वज़ए से 2019 में स्मृती इरानी ने राहूल गांधी को 55,000 से जादा न्यूज एटीन इंडिया की टीम अमेठी के कई इलाके गई और लोगों की राय जानी की उनकी नजर में बहतर कौन है इसमृती इरानी या राहूल गांधी 2019 में स्मृती इरानी ने जैसे ही अमेठी से राहूल गांधी को चुना में शिकस दी उसके बाद स्मृती इरानी समझ गई कि अगर अमेठी में बने रहना है तो लोगों की बीच ही रहना पड़ेगा जिन महिलाओं से स्मृती इरानी ने मुलाकात की उन महिलाओं से न्यूज इजिन इंडिया ने भी बात की कॉंग्रेस सूत्र बताते हैं कि वाइनाट का चुनाव खत्म होने के बाद राहूल गांधी अमेठी की तरफ रुक करेंगे और यही वज़ा है कि अमेठी की कॉंग्रेस कारिकरता उनी सबसे पहले राहूल गांधी की घर की साफसफाई करवा दी वैसे अमेठी की कारिकरताऊं को अमीद है कि राहूल गांधी जरूर अमेठी से चुनावी परचा भरेंगे दूसरी तरफ कॉंग्रेस के कारिकरता लगटा डोर टू डोर घूम रहे हैं और कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो को अमेठी के लोगों को समझा रहे हैं कॉंग्रेस के जो कारेकरता है वो कॉंग्रेस के जो मैनिफेस्टो है उसे लेकर डोर टू डोर जा रहे हैं और पूरी तरीके से तयार है यह ज़रा पूरा मैनिफेस्टो दिखाईए कॉंग्रेस का गैरेंटी कार्ट दिखाईए यह देखे यह ज़रा इसको सीधा करके दिख राहूल गांदी अमेटी से चुनाव लड़ेंगे या नहीं ये तो जल्दी साफ हो जाएगा लेकिन सौबात की एक बात अमेटी में स्मृती इरानी का पढ़ना भारी दिख रहा है टोक कोतवाली थाना चेतर की एक दुलहन शादी से महज एक दिन पहले अपने घर से गायब हो गई इसका पता लगने के बाद परिजन और आसपास के लोगों ने इधरोध तलाशा युवती की नहीं मिले पर वो कोतवाली पहुँचे हंगामा खड़ा किया रोड तक जाम कर दिया मामने की गंभीरता को देखते हुए तीन थालों की पुलिस के साथ अतिरिक पुलिस जापता दैनात कर दिया गया पुलिस और प्रभुत लोगों ने हंगामा कर रहे लोगों को समझा कर थाने से बाहर हटाया लेकिन आक्रोशित परिजनों के साथ समाज के लोगों ने पाज बत्ती के बाद जाम लगा दिया परिजनों का कहना है कि आरोपी यूवक उनकी लड़की को बहला फुस्पलाग कर ले गया शनिवार को लड़की की शादी होनी है